नमस्ते बच्चों, कैसे हैं जी आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं क्लास 10th algebra का Problem set 3, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट किया जाए। ये है आपका Question number 1। क्या दिया है? Choose the correct alternative answer for each of the following sub questions. यानी यहाँ पे जो क्वेश्चंस दिए गए ना बच्चों, उनके नीचे चार ऑप्शंस दिए गए, तो आपको सही आंसर को सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो ये है जी आपका पहला सब क्वेश्चन। देखिएगा ये सीक्वेंस दिया गया है, अभी आपको बताना है कि क्या ये एपी है। अगर ये एपी है तो इसका रीज़न क्या है। देखो यहाँ पे ऑप्शंस में दिए गए हैं। पहला रीज़न क्या बताया गया है कि डी यहाँ पे माइनस सिक्सटीन होगा, डी माइनस फोर होगा, या फिर ये एपी ही नहीं है, या फिर डी क्या होगा, 4 होगा। तो ये तो हमको चेक करना पड़ेगा ना। तो क्या करेंगे, डी कैसे निकाला जाता है, जो दूसरा टर्म होता है उसमें से हम लोग, अ, उसके पिछले वाले टर्म को माइनस करते हैं। तो क्या करेंगे, देखो माइनस सिक्स में से माइनस करते हैं माइनस टेन को, ठीक है। देखते हैं क्या आता है। देखो minus six minus minus ten, तो क्या आएगा बच्चों, देखो माइनस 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 क्या होता है, प्लस, और, अ, टेन माइनस सिक्स करेंगे तो फोर आ जाएगा, ठीक है। अभी चलो एक बार और चेक करते हैं। तो इसको चेक करते हैं बच्चों, देखो minus two minus minus six है ना, माइनस टू में से माइनस सिक्स को हम लोग लेस करेंगे तो क्या आएगा बच्चों, देखो माइनस टू और फिर माइनस माइनस क्या होता है, प्लस सिक्स, और सिक्स माइनस टू करेंगे तो कितना आएगा, प्लस फोर आएगा, बराबर। एक बार और चेक कर लेते हैं और थोड़ा आगे चलते हैं। तो टू में से माइनस टू को माइनस करते हैं तो देखो क्या करेंगे हम, टू माइनस माइनस टू, तो बताओ कितना आएगा, माइनस माइनस प्लस, और टू प्लस टू कितना हो जाए होता है बच्चों, फोर होता है। मतलब यहाँ पे जो आपका डी है ना वो क्या आ रहा है, फोर, ठीक है। तो डी कहाँ पे फोर दिया है, ध्यान से देखिएगा, इधर तो माइनस सिक्सटीन दिया है, मतलब ये तो गलत है। अच्छा इसको देखो, इधर क्या है फोर, और वही आया है ना, देखो डी का वैल्यू क्या आया है, फोर आया है, मतलब हमारा करेक्ट आंसर क्या है बच्चों, यही है जी आपका राइट आंसर, ठीक है। तो इसको आप लोग टिक कर लीजिएगा, है ना। अगला वाला अगर आप चेक भी करते हो तो इधर तो माइनस फोर है, हमें तो फोर मिला है, है ना, मतलब ये गलत है, ठीक है। और यहाँ पे तो डी ऑप्शन तो टोटली गलत है, यहाँ पे क्या बोला इज नॉट एन एपी, लेकिन ये दिया गया सीक्वेंस एपी है, है ना, हमने इधर चेक भी कर लिया, ओके। तो करेक्ट आंसर क्या है बच्चों, option B is the correct answer, okay. समझा ना आपको। अब चलो जी अभी दूसरा सवाल, अ, हम लोग देखते हैं। तो इसमें क्या दिया है कि first four terms of an AP are whose first term is minus two and common difference is minus two, यानी माइनस टू। एक मिनट मुझे ज़रा क्वेश्चन देखने देना, तो, अ, दोनों जगह माइनस टू है क्या, ठीक है। क्वेश्चन एक बार रुकिए बच्चों, टेक्स्ट बुक में से देख लेती हूँ, कभी-कभी क्वेश्चन लिखने में ना गलती भी हो जाती है। माइनस टू, हाँ माइनस टू चलेगा बच्चों, यही है क्वेश्चन, यही है, ठीक है। तो हमें वो एपी बताना है जिसका फर्स्ट टर्म क्या हो, माइनस टू हो, और जो कॉमन डिफरेंस है ना, यानी ए का वैल्यू भी माइनस टू हो और डी भी क्या हो बच्चों, माइनस टू। तो अभी हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ये जो सीक्वेंसेस दिए गए ना, एक एक को चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, चलो आपको एक एक करके बताती हूँ, इसको रफ कर दूँ ना, ये पहला वाला आपको समझ में आ गया, अब मैं इसको मिटा देती हूँ।
देखो एक एक हमको चेक करना पड़ेगा। हाँ, इसमें अगर मैं इसकी बात करूं, ठीक है, तो यहाँ पे देखो बच्चों फर्स्ट टर्म आपका क्या है, यानी ए क्या है, माइनस टू है ना, तो पहली वाली कंडीशन तो हो गई सेटिस्फाई, लेकिन जो कॉमन डिफरेंस है ना वो भी माइनस टू होना चाहिए। तो ऐसा होगा क्या, अगर मैं यहाँ पे डी फाइंड आउट करती हूँ, जीरो माइनस टू करने पे क्या आएगा, जीरो माइनस माइनस टू है ना, जीरो में से माइनस टू को माइनस करना पड़ेगा, तो जीरो माइनस माइनस टू तो क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस टू, यानी इधर तो टू आएगा, बराबर, सही है ना। देखो प्लस टू आ रहा है, लेकिन क्या बोला था यहाँ पे, कॉमन डिफरेंस क्या होना चाहिए, माइनस टू होना चाहिए, मतलब ये ऑप्शन को आप लोग कैंसिल कर दो, ये हमारा आंसर नहीं होगा, ठीक है। अच्छा चलो इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो ए का वैल्यू तो माइनस टू है, यानी फर्स्ट टर्म तो माइनस टू है। अब चलिए हम लोग यहाँ पे कॉमन डिफरेंस फाइंड आउट करते हैं, क्या वो माइनस टू आ रहा है? अगर आता रहेगा तब इसी को सही बोल देंगे, लेकिन नहीं आएगा तो फिर हमको आगे चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी कॉमन डिफरेंस निकालिएगा, फोर में से माइनस टू को माइनस करते फोर माइनस माइनस टू, तो क्या आएगा, फोर माइनस माइनस क्या होता है बच्चों, प्लस होता है, तो फोर प्लस टू तो सिक्स हो जाएगा, मतलब ये ऑप्शन भी गलत है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कॉमन डिफरेंस सिक्स आ गया, लेकिन हमको कॉमन डिफरेंस क्या चाहिए बोलो जल्दी से, माइनस टू चाहिए, है ना, मतलब ये भी गलत है। चलिए इसको भी कैंसिल कर दिया। अब हम लोग सी चेक करते हैं, तो इसमें देखो ए तो माइनस टू है, चलेगा, लेकिन अभी कॉमन डिफरेंस निकालते हैं, तो फोर में से माइनस फोर में से माइनस टू को माइनस करते हैं, ठीक है। देखो minus four minus minus two, तो माइनस फोर माइनस माइनस क्या होता है बच्चों, प्लस होता है ना, प्लस टू, ठीक है। अब इसको आप लोग सॉल्व कीजिए, माइनस फोर प्लस टू कितना आएगा, तो आ, कितना आएगा, माइनस टू आएगा, बराबर। चलो यहाँ पे माइनस टू आ गया, एक बार और चेक कर लेते हैं। अगर मैंने माइनस सिक्स में से माइनस फोर को माइनस किया तो कितना आएगा, minus six minus minus plus four, तो कितना आ जाएगा बच्चों, माइनस टू, सही है ना। तो देखो यहाँ पे जो आपका फर्स्ट टर्म है वो भी माइनस टू है एंड कॉमन डिफरेंस भी क्या आ रहा है, माइनस टू, यानी आपका करेक्ट आंसर क्या होगा बच्चों, यही होगा, ठीक है। अगर आप आगे चेक करना चाहो तो कर सकते हो, करो एक बार, अभी आपको पता लगेगा। यहाँ पे अगर मैं माइनस फोर में से माइनस टू को माइनस करूँ तो यहाँ पे क्या आएगा, माइनस, आगे वैसे चेक करने की ज़रूरत नहीं, आंसर मिल गया ना, लेकिन फिर भी आप अपनी तसल्ली के लिए, अपनी संतुष्टि के लिए चेक कर सकते हो, है ना। तो यहाँ पे तो माइनस टू आ जाएगा, लेकिन minus eight minus minus four करेंगे तो कितना आएगा, देखो minus eight minus minus plus four, और अभी देखो इधर कितना आ जाएगा, minus eight plus four minus four आएगा। तो यहाँ पे देखो इधर डी कितना आया ये, और इधर डी कितना आया माइनस फोर, मतलब ये एपी नहीं है, समझा आपको। तो ये है जी आपका राइट आंसर, ओके। तो इस प्रकार से आपका ये जो दूसरा वाला सब क्वेश्चन था ये भी कंप्लीट हुआ। अब हम बात करेंगे थर्ड वाले की, ठीक है।
अब इसको ना सॉल्व करके देखना पड़ेगा, यहाँ पे आपको फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। देखो क्या दिया इसमें, what is the sum of the first thirty natural numbers. तो फर्स्ट थर्टी नेचुरल नंबर का मतलब क्या होता है बच्चों, natural number starts from one, ठीक है। तो क्या बोला इसमें, फर्स्ट थर्टी नेचुरल नंबर यानी एक से लेकर के तीस तक के नंबर्स की बात की जा रही है, ठीक है। तो हमें वो नंबर्स का क्या बताना है बच्चों, सम बताना है, ठीक है। तो याद है आपको, अ, सम जब भी हमको निकालना रहता है तो कौन सा फॉर्मूला यूज करते हैं, सबसे पहले तो वो नंबर्स लिखती हूँ, ठीक है। देखो बच्चों इसका सॉल्यूशन यहाँ पे हम करते हैं, अ, फर्स्ट थर्टी नेचुरल नंबर्स, तो क्या हो जाएंगे, एक दो तीन, ऐसे ही बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा, कहाँ तक, तीस तक जाएगा, बराबर। अब देखो जब भी आपको सम निकालना रहता है तो उसके लिए हमने क्या देखा था फॉर्मूला, देखो इधर आपको लिख करके बताती हूँ, S N which is equal to, S N मतलब क्या होता है, sum of nth natural numbers, मतलब N, uh, numbers, okay, sum of N numbers, okay. तो यहाँ पर इसके लिए हमने क्या फॉर्मूला देखा था, एन अपॉन टू, फिर ब्रैकेट के अंदर क्या आता है टू ए प्लस, फिर ब्रैकेट में N minus one into D, और यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। तो अभी देखो हमारे पास क्या क्या है यहाँ से, और यहाँ से हमको क्या क्या मिलेगा, तो ए का वैल्यू हमको मिल जाएगा, ए का वैल्यू बोलना जरा वन, यस वेरी गुड। फिर डी का वैल्यू क्या आएगा, तो यहाँ पे कॉमन डिफरेंस कितना है, एक एक का डिफरेंस है ना, देखो दो में से एक गया तो एक आता है, तीन में से दो गया तो एक आता है, है ना। तो यहाँ पे देखो बच्चों आपका ए क्या है, वन है, और डी भी क्या है, वन है। इसके अलावा और कुछ वैल्यू हमारे पास है तो है ना, हमारे पास एन का भी वैल्यू है। आप बोलेंगे कहाँ पर है, अरे ये दिख नहीं रहा, ये क्या है हमारा एन, कितना, थर्टी, ठीक है। यानी हमको फाइंड क्या करना है बच्चों, sum of first thirty natural numbers, यही बोला था ना, sum of the first thirty natural numbers, यानी एन का वैल्यू क्या हो जाएगा, थर्टी हो जाएगा, ठीक है। अब देखो सारी वैल्यूज आपके पास है, बस आपको ये फॉर्मूले में डालना है और आंसर मिल जाएगा। तो चलो फिर देरी किस बात की, करते हैं हम इसको। तो यहाँ पे लिखेंगे एस थर्टी और फिर एन का वैल्यू बोलो जल्दी से थर्टी अपॉन टू, फिर यहाँ पे वैल्यूज रखते जाना, टू इंटू ए का वैल्यू इज वन, ओके। देखो ए का वैल्यू कितना है, वन है, तो यहाँ पे लिख देंगे हम लोग वन, ठीक है। फिर प्लस एन का वैल्यू क्या है, थर्टी माइनस वन, और डी का वैल्यू इज वन, ओके। चलो अभी इसको आगे सॉल्व करते हैं। तो इसको कैंसिल करेंगे तो कितना आएगा बच्चों, फिफ्टीन आ जाएगा, और यहाँ पर टू वन ज़ा two plus thirty minus one करोगे तो twenty nine, twenty nine into one करोगे तो ट्वेंटी नाइन ही आएगा। अब इन दोनों को प्लस कर देते हैं तो fifteen into twenty nine plus two कितना आएगा, थर्टी वन, ओके। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दो, देखो फिफ्टीन इंटू थर्टी वन तो वन फाइव ज़ा फाइव, वन वन ज़ा वन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और थ्री, अ, वन आया ना, थ्री वन ज़ा थ्री वन फोर, तो पाँच पाँच एक छः चार, कितना आया बच्चों, फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी फाइव, ठीक है।
तो sum of first thirty natural numbers कितना आ गया? 465। बोलो कहाँ पर है? Yes, option B is the correct answer. समझे कि नहीं? समझ गए ना? बस ऐसे ही इसको सॉल्व करना था। वैसे आपने, अ, ये तो पहले भी इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व किया है, तो मुझे नहीं लगता कि आपको डिफिकल्ट लगा होगा, ठीक है। देखो एक बात बताती हूँ, पहले ना प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चंस को, हाँ सबसे पहले तो बेसिक कंसेप्ट समझने का, ओके, सबसे पहले बेसिक समझो, उसके बाद जो प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चंस दिए गए उसको सॉल्व करो अच्छे से, उसके बाद प्रॉब्लम सेट के क्वेश्चंस को सॉल्व करो, ठीक है। तो अगर आप इस सीक्वेंस में आगे बढ़ोगे तो सच्ची बोल रही हूँ आपको सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे से समझेंगे, ठीक है। चलिए अभी आगे देखिएगा, ये है आपका फोर्थ सब क्वेश्चन। तो इसमें क्या दिया है, for an given AP T seven which is equal to four and D is equal to minus four, then A का वैल्यू हम लोगों को फाइंड आउट करना है। मतलब आपके पास देखो टी सेवन है और डी का वैल्यू है, तो ए का वैल्यू आपको बताना है। तो कौन सा फॉर्मूला आप यूज करोगे? अरे देखो अगर आपके पास टी सेवन दिया गया है तो आपको टी एन का फॉर्मूला यूज करना चाहिए, है ना। तो टी एन का फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ पे मैं इसका सॉल्यूशन कर दूँ। चलो देखो मैं आपको करके बताती हूँ। टी एन का फॉर्मूला क्या होता है, T N which is equal to A plus N minus one into D, ठीक है। अब चलिए वैल्यूज इधर पुट करते जाइएगा। टी सेवन यहाँ पे दिया है तो हम लोग लिखते हैं T seven which is equal to, मतलब देखो टी सेवन यानी एन का वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, सेवन हो जाएगा। मतलब जहाँ पे भी एन है वहां पे अभी हम क्या लिखेंगे, सेवन लिखेंगे, ठीक है। और ए का वैल्यू तो हमको निकालना है, यहाँ पे लिख देंगे सेवन माइनस वन और डी का वैल्यू इधर से देखो माइनस फोर, बराबर। चलो अभी आगे देखते हैं। टी सेवन का वैल्यू कितना दिया है, फोर, तो यहाँ पे टी सेवन के प्लेस पे हम क्या लिख देंगे बच्चों, फोर, ठीक है। फिर ए और सेवन माइनस वन करेंगे तो कितना आएगा, सिक्स आएगा, तो यहाँ पे लिख देंगे सिक्स इंटू माइनस फोर। अब इसको आगे करो तो four which is equal to A, six into minus four करेंगे तो सिक्स फोर से क्या होता है, ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस ट्वेंटी फोर, बराबर। अब एक काम करते हैं, माइनस ट्वेंटी फोर को इधर ले लेते हैं तो क्या होगा देखिएगा, फोर माइनस ट्वेंटी फोर इधर आने के बाद प्लस ट्वेंटी फोर हो जाएगा, यानी ए का वैल्यू आपको क्या मिलेगा बच्चों, twenty four plus four twenty eight. अब बताओ ट्वेंटी एट कहाँ पर है, देखो ध्यान से देख करके बताओ, ये है नहीं, ये नहीं, अरे ये देखो ये है ना, option D is the correct answer. हमने बता दिया ए का वैल्यू क्या आएगा, ट्वेंटी एट, ठीक है। देखा आपने कितना सिंपल था, है ना। क्वेश्चन में देख करके समझने का कि कौन सा फॉर्मूला यहाँ पे आपको यूज करना है, ओके। चलो अभी अगला सवाल देखते हैं। इसमें क्या दिया है कि फॉर एन गिवन एपी, ठीक है, यहाँ पे समझ लीजिए कोई एक एपी है जिसमें ए का वैल्यू कितना है 3.5 एंड डी यानी कि कॉमन डिफरेंस कितना है बच्चों, जीरो है, और एन का वैल्यू क्या है 101, ठीक है। देन हमको क्या फाइंड आउट करना है, टी एन हमको फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो कैसे होगा, ये भी बहुत सिंपल है। देखो अगर आपको टी एन निकालना है ना तो आपको कौन सा फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, यस टी एन का ही फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। तो चलिए फिर करते हैं। यहाँ पे हम लोग ये वाला फॉर्मूला लिख देंगे सेम टू सेम।
T N which is equal to A plus bracket के अंदर N minus one into D ठीक है? अभी आपको वैल्यूज पुट करते जाना है तो देखिएगा क्या होगा, आपको बताती हूँ। देखो इधर ए के प्लेस पर क्या लिखोगे? 3.5 फिर प्लस एन के प्लेस पे क्या लिखोगे बच्चों? देखो 101 एन माइनस वन है ना तो 101 माइनस वन फिर डी के प्लेस पे क्या लिखोगे? देखो इधर ज़ीरो तो यहाँ पे लिख दिया ज़ीरो ठीक है, अब इसको आगे सिंप्लीफाई कीजिए। तो देखिए 3.5 का तो 3.5 ही रहेगा, plus 101 minus one करोगे तो कितना आएगा? 100 आएगा। तो यहाँ पे लिखा 100 इंटू ज़ीरो ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे 3.5 प्लस 100 इंटू ज़ीरो करेंगे तो देखो ज़ीरो का मल्टीप्लाई किसी भी नंबर में कर लो, आंसर तो ज़ीरो ही आता है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? ज़ीरो, बराबर। अब इन दोनों को प्लस करो, क्या आएगा? 3.5, यानी कि टी एन का वैल्यू कितना आ गया बच्चों? 3.5। अब बताओ 3.5 कहाँ पर है? ये है, ये देखो ये है, है ना। Option B is the correct answer. Okay, तो इसको आप लोग टिक कर लीजिए। देखिए ये भी बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। अब बात करेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स की, ठीक है। तो अब इसको कैसे सॉल्व किया जाए, चलो एक बार इसको रीड करते हैं। In an A P first two terms are minus three and four, मतलब एक कोई आपके पास ए पी है, मतलब एक ए पी है जिसमें फर्स्ट टर्म आपका क्या है माइनस थ्री, सेकेंड टर्म क्या है बच्चों फोर है, ठीक है। तो फिर हमें फाइंड क्या करना है, ट्वेंटी फर्स्ट टर्म हमको फाइंड आउट करना है। ट्वेंटी फर्स्ट टर्म का मतलब क्या होता है, टी ट्वेंटी वन हमको निकालना है। देखो जब भी सम आया ना, याद रखना दिमाग में बिठा लो, जब भी सम आया तो आप समझ जाइए कि वहां पर आपको एस एन वाला फॉर्मूला यूज करना है। लेकिन अगर सम नहीं आता है तो फिर आप समझ जाइए कि आपको टी एन वाला फॉर्मूला यूज करना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला, ट्वेंटी फर्स्ट टर्म आपको फाइंड आउट करना है, यानी कि टी ट्वेंटी वन आप लोगों को निकालना है, ठीक है। तो चलो अभी इसको सॉल्व करते हैं फटाफट से। देखो बच्चों यहाँ पे ए क्या हो जाएगा आपका, फर्स्ट टर्म क्या हो जाएगा माइनस थ्री, बराबर। एंड डी क्या होगा बच्चों, हम क्या करेंगे सेकंड में से फर्स्ट को माइनस करेंगे, यानी फोर माइनस माइनस थ्री है ना, फोर में से माइनस थ्री को माइनस कर देंगे तो क्या आएगा four minus minus plus three, चार और तीन कितना होता है बच्चों सात। तो देखो यहाँ पे ए है डी है। इसके अलावा हमको फाइंड क्या करना है, हमको यहाँ पे T twenty one find out करना है, ठीक है। तो यहाँ से हमको एन का भी वैल्यू मिल जाएगा, मिलेगा कि नहीं, देखो टी ट्वेंटी वन मतलब यहाँ पे एन का वैल्यू क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन, ठीक है। तो हम लोग एन के प्लेस पे क्या लिखने वाले हैं ट्वेंटी वन, याद रखना। ओके, समझ में आ रहा है कि नहीं आप लोगों को। अच्छा आपको मैंने पहले भी बताया, एक बार फिर से बता देती हूँ, ये टी ट्वेंटी वन का मतलब होता क्या है और एन का वैल्यू ट्वेंटी वन इसका मतलब क्या है। जैसे कि एग्जाम्पल से समझते हैं। देखो मैं यहाँ पे कुछ नंबर्स लेती हूँ जिसकी मदद से हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिखा थ्री, six, nine, twelve, fifteen, ठीक है? इस प्रकार से मैंने नंबर्स लिखे, बराबर? अब ये क्या है? ये एक एपी है, ठीक है? तो अब इस एपी में ये जो आपको पहले प्लेस पे नंबर दिखाई दे रहा है ना, फ़र्स्ट प्लेस पे, देखो ये फ़र्स्ट प्लेस पे है, ये सेकंड पे है, ये थ्री, ये थर्ड पे है, ये फोर्थ पे एंड ये फिफ्थ पे, ठीक है? तो ये फ़र्स्ट वाले को मैं क्या बोलूँगी बच्चों? फ़र्स्ट टर्म यानी टी वन, ठीक है? इसको हम क्या बोलेंगे? टी टू, इसको हम क्या बोलेंगे बच्चों? टी थ्री, इसको क्या बोलेंगे? टी फोर, ठीक है? यानी अगर मैं आपसे पूछूँ कि मुझे टी फाइव बताओ तो आप क्या बोलोगे? इधर से आप काउंट करोगे कि पाँचवें नंबर पे कौन सा नंबर है, तो एक दो तीन चार पाँच, यानी ये हो जाएगा टी फाइव, ठीक है? अच्छा, इसमें एन क्या होता है? तो एन हमको बताता है प्लेस ऑफ द नंबर, यानी कि वो जो नंबर है ना, जैसे मैं आपसे पूछती हूँ, जैसे ये जो फिफ्टीन है, ठीक है, फिफ्टीन, ओके, तो बताओ ये कौन से प्लेस पे है, तो आप काउंट करोगे एक दो तीन चार पाँच, यानी ये पाँचवें नंबर पे है, बराबर। मतलब इसमें यहाँ पर एन का वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों? फाइव होगा, ठीक है। तो टी, अगर मैं T four T three T five इस प्रकार से बोलती हूँ, यानी मैं उस पूरे नंबर की बात कर रही हूँ, लेकिन अगर मैंने आपसे एन पूछा तो आप मुझे क्या बताओगे? प्लेस ऑफ द नंबर, वो जो नंबर है वो कौन से प्लेस पे है, समझा आपको? तो यहाँ पे हमको बताना क्या है, ट्वेंटी फर्स्ट टर्म, यानी कि टी ट्वेंटी वन हमको बताना है, समझ में आ रहा है? यानी वो नंबर बताना है हमको, एन का वैल्यू नहीं बताना, हमें ये नहीं बताना कि वो नंबर कौन से प्लेस पे है, हमको वो बताना है कि वो नंबर कौन सा है, ठीक है। चलो अभी देखते हैं इसका सॉल्यूशन, रुको इसको मिटा दूं। तो टी एन का फॉर्मूला हम लोग यूज करेंगे। टी एन का फॉर्मूला मैंने आपको क्या बताया बच्चों, अभी अभी तो बताया था ना, T N which is equal to A plus N minus one into D. यहाँ पे क्या लिखेंगे, T twenty one which is equal to A का वैल्यू इज माइनस थ्री, यहाँ पे लिख देंगे माइनस थ्री प्लस एन का वैल्यू क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे लिखा ट्वेंटी वन माइनस वन, और डी का वैल्यू क्या है, ये देखो यहाँ पे मिला था ना सेवन, तो यहाँ पे लिख देते हैं सेवन। अब यहाँ पे minus three plus twenty one minus one करेंगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी आएगा, तो यहाँ पे लिख देंगे हम लोग ट्वेंटी इंटू सेवन। अब इसको आगे सिंप्लीफाई कीजिए तो minus three plus twenty into seven करेंगे तो सेवन टू सा फोर्टीन, यानी एक सौ चालीस, ठीक है। अब एक सौ चालीस में से थ्री को माइनस कर दो, कितना आ जाएगा बच्चों, वन हंड्रेड एंड थर्टी सेवन, बराबर। तो यहाँ पे हम लिख देंगे, एक मिनट, हाँ, one hundred and thirty seven minus में कि प्लस में आएगा, यस एवरीवन, तो ग्रेटर नंबर के आगे कौन सा साइन है, प्लस का साइन है, इसीलिए इसका आंसर किसमें आएगा बच्चों, प्लस में आएगा, यानी कि टी ट्वेंटी वन कितना आ गया, वन हंड्रेड एंड थर्टी सेवन। अब बताओ वन हंड्रेड थर्टी सेवन कहाँ पर है, तो ये देखो option C is the correct answer. समझा आपको कैसे किया हमने, है ना। माइनस का साइन इधर मत लगाना, इधर प्लस का साइन लगाना, क्योंकि हमने पहले भी सीखा है, कई बार आपको मैंने बताया भी है कि हम लोग ग्रेटर नंबर का साइन क्या करते हैं, फाइनल आंसर में लगाते हैं, इसके लिए इसका आंसर क्या आ जाएगा, plus one hundred and thirty seven, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स भी कंप्लीट हुआ, आप लोग देख सकते हो ट्वेंटी फर्स्ट टर्म हमने बता दिया।
चलिए देखते हैं बच्चों सेवेंथ वाला क्वेश्चन। तो इसमें आपको क्या बताना है, यहाँ पर आपको T eighteen minus T thirteen find out करना है अगर किसी एपी में डी का वैल्यू फाइव हो तो, ठीक है। तो कैसे होगा, बहुत सिंपल है। हम लोग क्या करेंगे बच्चों, टी एटीन निकालेंगे, फिर टी थर्टीन, उसके बाद टी एटीन में से इसको माइनस कर देंगे और हमें हमारा आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए फिर देखते हैं। फॉर्मूला लिख लो टी एन का क्या होता है, T N which is equal to A plus bracket के अंदर एन माइनस वन और यहाँ पे क्या आता है बच्चों, इंटू डी, ठीक है। अभी क्या है इधर टी एटीन है ना, तो यहाँ पे हम लिखेंगे T eighteen which is equal to A plus N का वैल्यू क्या हो जाएगा एटीन माइनस वन और फिर डी के प्लेस पे डी रहने दो, ठीक है। अभी इसका वैल्यू मत पुट करो, बाद में हम लोग करेंगे, ओके। अब क्या हो जाएगा, T eighteen which is equal to A plus, देखो बच्चों एटीन माइनस वन करोगे तो कितना आएगा, सेवनटीन आएगा, बराबर। और ये डी लेकर के यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेवनटीन डी, ठीक है। इसको आप लोग लिख दीजिएगा इक्वेशन नंबर वन, ओके। तो ये हमको क्या मिला, टी एटीन, समझे कि नहीं। और फिर अभी आगे देखिए इधर क्या है, टी थर्टीन, तो यहाँ पे हम लिखते हैं T thirteen which is equal to A plus N के प्लेस पे बोलो क्या लिखोगे, अभी एन का वैल्यू आपको क्या मिला, थर्टीन मिला, तो यहाँ पे हम लिखेंगे थर्टीन माइनस वन और डी। फिर T thirteen which is equal to A plus thirteen minus one करेंगे तो कितना आ जाएगा बच्चों, ट्वेल्व आ जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे ट्वेल्व डी, ठीक है। इसको लिखना है इक्वेशन नंबर टू। हमें बताना क्या है, हमें T eighteen minus T thirteen बताना है ना, तो हम क्या करेंगे इक्वेशन वन में से इक्वेशन टू को माइनस कर देंगे, है ना। देखो वन में से हम लोग टू को माइनस करेंगे, तो चलो फिर करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड से माइनस करना, राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड से माइनस करना। तो T eighteen minus T thirteen लिखेंगे हम, T eighteen minus T thirteen which is equal to, अब देखो इधर क्या है, A plus seventeen D, A plus seventeen D, इसमें से हम क्या करेंगे बच्चों, किसको माइनस करेंगे, तो देखो इधर राइट हैंड साइड में क्या है, ए प्लस ट्वेल्व डी, तो इसको हम लोग माइनस कर देंगे ए प्लस ट्वेल्व डी, ठीक है। अब क्या हो जाएगा, इधर तो जो है वो रहने ही दो, ये जो ब्रैकेट है ना इसको हटाओ, तो A plus seventeen D minus अंदर जाएगा तो माइनस ए हो जाएगा, minus plus minus twelve D हो जाएगा यहाँ पर। फिर उसके बाद देखो प्लस ए माइनस ए, ये दोनों को हम लोग कैंसिल कर देंगे और seventeen D minus twelve D करेंगे तो कितना आएगा बच्चों, सत्रह में से बारह को माइनस करो कितना आता है, फाइव आता है, तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव डी, ठीक है। अब देखो जी इधर डी का वैल्यू कितना दिया था, फाइव दिया था ना, तो हम क्या लिखेंगे फाइव इंटू डी के प्लेस पे फाइव, तो दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, यानी कि T eighteen minus T thirteen कितना आया बच्चों, ट्वेंटी फाइव। तो ये है जी आपका राइट आंसर। अब देख लो ऑप्शन में कहाँ पर है ट्वेंटी फाइव, देख लीजिए फटाफट से। Yes, option C is the correct answer. Okay, समझा कैसे करना है।
चलो अभी अगला क्वेश्चन देखते हैं, एट्थ वाला क्वेश्चन। इसमें हमको क्या बताना है, sum of first five multiples of three is, यानी कि मल्टीपल ऑफ थ्री का मतलब क्या, वो नंबर जो थ्री के टेबल में आए, ठीक है। तो first five multiple of three ऐसे नंबर्स कौन से होंगे, देखो आपको इसका सॉल्यूशन करके बताती हूँ। ये भी बहुत सिंपल सा है। देखो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व एंड थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। यहीं तक जाएंगे ना, इससे आगे नहीं जाएंगे। क्या बोला है यहाँ पे, खाली बस पांच ही नंबर हमको लेने हैं, तीन से मल्टीप्लाई होने वाले, तो ले लिया ना हमने, ठीक है, और लाइन से लेना है, बराबर। तो हमको यहाँ पे क्या बताना है बच्चों, सम बताना है of first five multiples of three, यानी ये जो थ्री के मल्टीपल्स है ना, ठीक है, ये जो पांच नंबर्स हैं थ्री के मल्टीपल्स, इनका सम हमको बताना है। सम मतलब क्या सिखाया मैंने आपको, जहाँ पे भी सम आया वहाँ पे आप समझ जाइए कि आपको एस एन का फॉर्मूला यूज़ करना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला, sum of first five multiples of three, यानी हमको यहाँ पे फाइंड आउट करना है एस फाइव, ठीक है, एस फाइव का वैल्यू हम लोगों को बताना है, ठीक है। तो कैसे बताएंगे देखिएगा, यहाँ से हमको ए का वैल्यू मिलेगा, डी का वैल्यू मिलेगा, और हमको ये बताना है, वो हम लोग बहुत आसानी से बता सकते हैं। तो चलिए फिर लिखते हैं। और यहाँ पे ए का वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, थ्री, एंड डी का वैल्यू क्या होगा, देखो सिक्स माइनस थ्री कर दो तो कितना आएगा, थ्री आएगा। तो डी का वैल्यू भी थ्री है और ए का वैल्यू भी क्या है, थ्री है, ठीक है। इसके अलावा हमको फाइंड क्या करना है, एस फाइव हमको फाइंड आउट करना है। रुको, दोनों एक जैसा दिख रहा है ना, मैं थोड़ा अच्छे से लिखती हूँ। एस फाइव, ठीक है, फिर भी वो ऐसे ही दिख रहा है, रुको फाइव को थोड़ा अच्छे से बनाती हूँ। यस, ये हमको फाइंड आउट करना है। और यहाँ पे एन का वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, देखो देखो ध्यान से, फाइव हो जाएगा। समझते हो ना एन का वैल्यू क्या होता है, ठीक है। अब चलिए फॉर्मूला यूज करते हैं। तो एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, S N which is equal to N upon two, फिर ब्रैकेट के अंदर two A plus N minus one into D, ठीक है। अब क्या करेंगे, वैल्यूज पुट करेंगे। हमें फाइंड क्या करना है, एस फाइव, एन का value is five upon two, ठीक है। फिर टू इंटू ए का वैल्यू थ्री है ना, तो यहाँ पे थ्री लिखा, प्लस एन का value is five minus one और डी का वैल्यू इज ऑल्सो थ्री, तो यहाँ पे हमने थ्री लिख दिया, ठीक है। अब इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं, तो इसको फाइव अपॉन टू ऐसे ही रहने दो, बाद में हम लोग इसको कैंसिल करेंगे। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, और टू थ्री ज़ा six plus five minus one करेंगे तो फोर इंटू थ्री, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाइव अपॉन टू इंटू, ये देखो फोर थ्री सा क्या होता है, ट्वेल्व होता है ना, सिक्स प्लस ट्वेल्व क्या हो जाएगा, एटीन।
सिक्स प्लस ट्वेल्व एटीन। अब इसको कैंसिल करते हैं, टू वन ज़ा टू, टू नाइन ज़ा एटीन, बराबर। और नाइन फाइव से क्या होता है बच्चों, तो फोर्टी फाइव, ठीक है। तो यहाँ पर एस फाइव कितना आ जाएगा, फोर्टी फाइव, यानी कि first five, sum of first five multiples of three is क्या आएगा बच्चों, फोर्टी फाइव। तो फोर्टी फाइव कहाँ पर है, देखो यहाँ पे option A, okay. So this is your right answer. इसको आप लोग टिक कर लीजिएगा, यहाँ पे आप लिख सकते हो फोर्टी फाइव, ओके। समझा कैसे किया हमने, ठीक है। तो एट्थ क्वेश्चन भी हमने कर लिया। अभी क्वेश्चन नंबर वन के अंदर दो और क्वेश्चन है, नाइन और टेन। तो चलो आप इसको देखो, उसके बाद मैं आपको आगे लेकर के चलती हूँ। क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे हम, तो इसमें क्या दिया है, ये जो सीक्वेंस आपको दिखाई दे रहा है ना, ये आपका क्या है बच्चों, एपी है, ठीक है। तो इस एपी में हमको क्या बताना है, sum of first ten term, यानी कि जैसे मैं आपको बताती हूँ, देखो यहाँ पे ये है जी आपका एपी फिफ्टीन टेन फाइव, ठीक है। इसी प्रकार से आगे नंबर्स आते जाएंगे। तो हमको क्या बताना है, sum of first ten term, यानी कि जैसे ये हमारा पहला टर्म है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, इसी प्रकार से अगर मैं टेन टर्म्स को क्या करती हूँ, प्लस करती हूँ, मतलब इसी एपी में अगर मैं टेन टर्म्स को प्लस करूँ तो फिर फाइनल आंसर क्या होगा वो आप लोगों को बताना है। यानी कि हमें यहाँ पे निकालना है एस टेन। क्या निकालना है बच्चों, एस टेन, क्योंकि एस टेन का मतलब क्या होता है, sum of first ten terms, okay. Clear हुआ आपको क्या फाइंड आउट करना है? तो चलो फिर कैसे किया जाए, अरे बहुत सिंपल है, हमको तो एस एन का फॉर्मूला आता है ना, वही यूज करेंगे और हमको हमारा आंसर मिल जाएगा। तो देखो यहाँ से हमको ए और डी मिलेगा, बताओ ए आपको क्या मिलेगा बच्चों, first term is fifteen and D क्या मिलेगा, तो टेन माइनस फिफ्टीन कर दो, बोलो आंसर क्या आएगा, माइनस फाइव। तो देखो ए भी मिल गया और डी भी मिल गया, हमको क्या बताना है, एस टेन बताना है, ठीक है। चलो अभी फॉर्मूला फटाफट से यूज करते हैं। फॉर्मूला क्या था, S N which is equal to N upon two, bracket के अंदर क्या आता है, two A plus N minus one into D, ठीक है। अब एस टेन हमको बताना है ना, तो एन का वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, टेन, टेन अपॉन टू, फिर टू इंटू ए का वैल्यू ये देखो कितना है, फिफ्टीन, तो यहाँ पे लिख देंगे फिफ्टीन प्लस एन का वैल्यू टेन माइनस वन और डी का वैल्यू इज, और डी का value is minus five, so write down here minus five, okay. अब क्या होगा देखो, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, यहाँ पे फाइव आ जाएगा, फिर फिफ्टीन टू ज़ा thirty plus ten minus one करोगे तो कितना आएगा, नाइन आएगा, इंटू माइनस फाइव, ठीक है। अब इसको आगे सिंप्लीफाई करो तो एस टेन, रुको थोड़ा अच्छे से लिखती हूँ, S ten which is equal to, इधर फाइव है तो फाइव को ऐसे ही रहने दीजिए, फिर यहाँ पर थर्टी प्लस ये देखो बच्चों नाइन इंटू माइनस फाइव करेंगे तो नाइन फाइव से क्या होता है? फोर्टी फाइव होता है और माइनस प्लस क्या होता है? माइनस होता है, मतलब यहाँ पे क्या आ जाएगा? माइनस फोर्टी फाइव, ठीक है। फिर five into thirty minus forty five करेंगे तो कितना आएगा? थर्टी माइनस फोर्टी फाइव, पाँच में जीरो गया तो पाँच, यस पंद्रह आएगा। प्लस में कि माइनस में, तो ग्रेटर नंबर के आगे कौन सा साइन है? माइनस का ना, तो ये आ जाएगा माइनस में, समझे। अब देखो फाइव इंटू माइनस फिफ्टीन, तो फिफ्टीन फाइव से क्या होता है? सेवेंटी फाइव होता है, प्लस माइनस माइनस, मतलब यहाँ पे क्या आएगा? माइनस सेवेंटी फाइव। तो देखो sum of first ten terms क्या आ गया? माइनस सेवेंटी फाइव। अब बताओ माइनस सेवेंटी फाइव कहाँ पर है? यहाँ पर है, यानी option A is the correct answer. Okay, समझा ना। अब चलो बच्चों यहाँ पे लास्ट वाला फाइनली हम लोग ये टेंथ क्वेश्चन भी देख लेते हैं। तो इसमें क्या दिया है कि इन एन एपी, यानी कि इस एक एपी में first term is one and the last term is twenty. चलो एक एक करके लिखते जाते हैं। ओके, जो कुछ भी दिया है पहले उसको लिखने का। ओके, जो भी इंफॉर्मेशन दी रहती है ना उसको अच्छे से समझो, लिखो, फिर उसके बाद सॉल्यूशन करो। तो एक एपी है जिसमें फर्स्ट टर्म क्या है बच्चों? वन, यानी ए का वैल्यू क्या हो जाएगा? वन हो जाएगा, सही है ना। फिर and the last term is twenty, तो लास्ट टर्म क्या होता है बच्चों बताओ? एक एपी है आपके पास, ठीक है, तो उसमें आपका लास्ट टर्म क्या होता है? टी एन होता है, ठीक है। पहला टर्म तो आपका ए यानी कि टी वन होता है, लेकिन लास्ट टर्म क्या होता है? टी एन, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट टर्म दिया है ना, यानी टी एन का वैल्यू आपके पास कितना है? ट्वेंटी। तो यहाँ पे हम लिखते हैं T N which is equal to twenty, ठीक। फिर क्या है? The sum of all terms is three hundred and ninety nine, यानी जो भी आपके पास एपी है ना, अगर मैं वो सारे टर्म्स को, जितने भी टर्म्स दिए गए हैं, अगर मैं उसका सम करूँगी तो मुझे कितना मिलेगा? Three hundred and ninety nine. Okay, तो सम ऑफ, अ, मतलब सम ऑफ नंबर्स क्या हो जाएँगे? एस एन, है ना। इसका मतलब तो यही होगा। देखो आपको बताती हूँ, रुको ऐसे नहीं समझेगा, ठीक है। एक एपी है आपके पास इस प्रकार से, ये लो जी समझो आपका एपी है, ये फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है, इस प्रकार से ये सारे आपके टर्म्स हैं। आप समझ लो कि इधर आपका कुछ ना कुछ तो टर्म है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो, अ, यहाँ पे जो आपका फर्स्ट टर्म है वो आपका ए हो जाएगा, बराबर। लास्ट टर्म आपका क्या होगा बच्चों? टी एन हो जाएगा, ठीक। और सम ऑफ एंथ टर्म्स क्या हो जाएगा? मतलब पूरा जितने भी टर्म्स दिए गए, अगर मैं इन सभी को सम करूँ तो मैं इसको कैसे लिखूंगी? एस एन लिखूंगी, जो कितना दिया है बच्चों? थ्री हंड्रेड एंड नाइन्टी नाइन। समझ में आ रहा है कि नहीं? सम ऑफ एंथ टर्म्स यानी जितने भी टर्म्स है उस एपी के अंदर उनका सम कितना होता है? थ्री हंड्रेड एंड नाइन्टी नाइन होता है। अपने मन से नहीं बोला, ये ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है, समझ रहे हो बात को। तो, अ, ये जो वैल्यू है ना, ये क्या है बच्चों? एस एन। क्या है? एस एन। तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं एस एन कितना दिया है? थ्री हंड्रेड एंड नाइन्टी नाइन, ठीक है। तो फिर हमको यहाँ पे एन का वैल्यू फाइंड आउट करना है, तो क्या हम कर सकते हैं? जी हाँ कर सकते हैं। कैसे? चलो आपको बताती हूँ।
ये सारी इन्फॉर्मेशन की मदद से कैसे एन का वैल्यू आएगा समझाती हूँ आपको। सबसे पहली बात तो टी एन का फॉर्मूला लिखिए, T N which is equal to क्या होता है बच्चों, A plus N minus one into D. इसको लिख देना इक्वेशन नंबर वन, ठीक है, इसको याद रखना। अब चलो हम लोग एस एन का फॉर्मूला यूज करते हैं, बोलो क्या होता है, एन अपॉन टू, फिर two A plus N minus one into D, ठीक है। जो भी वैल्यू है आपके पास उधर पुट करो। तो एक काम करते हैं, क्या काम करेंगे, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, ठीक है, ऐसे हमको आंसर नहीं मिलने वाला। रुको बताती हूँ आपको। ये जो एस एन है इसका वैल्यू कितना है, थ्री नाइन्टी नाइन लिख दीजिए यहाँ पर, और एन अपॉन टू इसको भी ऐसे रहने दो। बाकी यहाँ पे हमको कुछ करना पड़ेगा। ये जो टू ए है ना बच्चों, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं ना, ए प्लस ए, क्योंकि ए प्लस ए करोगे तो कितना आएगा, टू ए ही आएगा। तो मैंने क्या किया, टू ए के प्लेस पर ये लिख दिया, ऐसे मैं कर सकती हूँ, चलेगा, ठीक है, क्योंकि दोनों का मतलब सेम है, ओके। फिर ये जो आगे का है वो लिख दीजिए, plus N minus one into D, ठीक है। अब क्या करेंगे बताती हूँ ना, रुको रुको बताती हूँ आपको। यहाँ पे three ninety nine which is equal to N upon two, और अब क्या होगा यहाँ पर देखो, एक काम करेंगे, इधर ए लिखा, ठीक है, फिर इधर प्लस। अब क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक को एक ब्रैकेट में लिखेंगे, ऐसे एक ब्रैकेट इधर लगाए, फिर लिखेंगे A plus N minus one into D bracket close, और ये वाला ब्रैकेट क्लोज। क्या किया मैंने, ज़्यादा कुछ नहीं किया, बस यहाँ से यहाँ तक को एक ब्रैकेट में कर दिया, बाकी ज़्यादा कुछ भी नहीं किया, ठीक है। ऐसा क्यों किया बताती हूँ, पहले इतना समझो क्या किया, कुछ भी नहीं, देखो सब कुछ सेम है, देखो हर एक टर्म सेम है ना, बस मैंने इसको एक ब्रैकेट में कर दिया, ओके। अब ऐसा क्यों किया है, क्योंकि इसके प्लेस पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, जल्दी से बोलो। देखो T N is equal to क्या होता है, A plus N minus one into D, तो A plus N minus one into D, इसके प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, टी एन लिख सकते हैं ना। तो क्या करेंगे, इस पूरे के प्लेस पे लिख देंगे टी एन, ओके। चलो three ninety nine which is equal to N upon two, और फिर ए प्लस इसके प्लेस पे टी एन लिख दिया, ओके। समझा कैसे किया, कहाँ से, अरे वन से लिखा ना, इधर चाहो तो रीजन लिख करके दिखा सकते हो, फ्रॉम वन। अब आगे का तो रास्ता एकदम आसान, ठीक है, बस जो था बस यहीं तक था, पहुंच चुके हैं हम लोग। एन अपॉन टू, फिर ए के प्लेस पर क्या लिखेंगे, ए का वैल्यू है ना, ये देखो वन, तो यहाँ पे लिख देंगे वन प्लस टी एन के प्लेस पर बोलो बोलो ट्वेंटी, देखो दिया ना, तो यहाँ पे लिख देंगे ट्वेंटी। अब इसको आगे करते हैं, N upon two, twenty plus one, twenty one आ जाएगा, ट्वेंटी वन बराबर, और फिर मल्टीप्लाई कर देंगे तो twenty one N upon two. अब क्या किया जाए, ज़्यादा कुछ नहीं, अब इन दोनों को इधर ले लेंगे और फिर एन का वैल्यू हमको मिल जाएगा। तो चलो आगे इसका सॉल्यूशन करते हैं।
रुकिए एक मिनट, इधर मैं करती हूँ। ये देखो, ये टू को इधर लेंगे तो टू उधर डिवाइड में है, जब इधर आएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, और ये जो ट्वेंटी वन है मल्टीप्लाई में, जब इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, यानी इस प्रकार से। Three ninety nine into two upon twenty one which is equal to N, बराबर। अब क्या होगा, अब मल्टीप्लाई करते देखो, टू नाइन ज़ा एटीन, वन आ गया, टू नाइन ज़ा एटीन वन नाइनटीन, फिर टू थ्री ज़ा सिक्स वन सेवन, फिर upon twenty one which is equal to N, बराबर। अब इसको डिवाइड कीजिए, कितने बार में जाएगा सोचना पड़ेगा, है ना, अच्छे से सोचो। सेवन से कैंसिल कर सकते हैं, सेवन, हाँ सेवन से इन दोनों को कैंसिल किया जा सकता है। चलिए फिर करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या होगा, सेवन वन ज़ा सेवन, देखो सेवन वन ज़ा सेवन, फिर सेवन वन ज़ा सेवन, इसमें से टू बचेगा, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, मतलब यहाँ पे वन हंड्रेड एंड फोर्टीन आ जाएगा। रुको, और फिर यहाँ पे सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ठीक है। अब इसको थ्री से कैंसिल करते हैं तो कितने बार में जाएगा, यहीं पे करते, रुको एक मिनट एक मिनट, थ्री थ्री ज़ा नाइन, यस थ्री थ्री ज़ा नाइन, फिर इसमें से कितना बचेगा, तो नौ दस ग्यारह, ठीक है। तो थ्री एट ज़ा क्या होता है बच्चों, ट्वेंटी फोर, यानी एन का वैल्यू हमको क्या मिला, थर्टी एट, ओके। देखो यहाँ पे लिखती हूँ, एन का वैल्यू इज थर्टी एट। तो देखो हमको एन का वैल्यू बताना था ना, हमने बता दिया कितना आया, थर्टी एट आया। बताओ थर्टी एट कहाँ पर है, ये देखो जी, तो ये है जी आपका राइट आंसर, समझा। तो काफ़ी बड़ा था इसका सॉल्यूशन, पर, पर आसान था, ठीक है। अगर आप समझ करके करोगे तो आपको आएगा, ओके। तो देख लीजिए हमने ये जो Question number 1 है ना बच्चों, ये पूरा के पूरा कंप्लीट कर लिया है, ओके।